नमस्कार दोस्तों, मैं विपुल जीएसटी अपडेट में आपका स्वागत करता हूं। आ, दोस्तों आज 29 दिसंबर 2021 को CBIC ने Notification इशू किया। इस Notification में बहुत से अमेंडमेंट लाए गए हैं जीएसटी रूल में। एक इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट पर मैं फोकस करना चाहूँगा कि जो GSTR9 और 9C जो था एनुअल रिटर्न और रिकंसिलेशन स्टेटमेंट, उसका जो ड्यू डेट था 31 दिसंबर 2021 तक आपको आ, फाइल करना था फाइनेंशियल ईयर 2020-21 का एनुअल रिटर्न और रिकंसिलेशन स्टेटमेंट। तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पर एक्सटेंशन दिया गया है इस Notification के द्वारा। यहाँ पर आप देखेंगे कि Notification में आप सब, हाँ आप सब रूल थ्री ए, तो यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर एक नया रूल इंसर्ट किया गया है इन रूल 80 में कि यहाँ पर कहा गया कि notwithstanding anything contain in sub rule 1, जो सब रूल 1 है for the financial year 2020-21 के लिए specific, said annual return shall be furnish on or before the 28 day of the February 2022। तो आपका 28 फरवरी 2022 तक ये डेट एक्सटेंड हो गया है। उसी तरह नीचे एक और इंसर्ट किया गया, after sub rule 3 notwithstanding anything contain in sub rule 3 for the financial year 2020-21 said self certified reconciliation statement shall be furnished along with the said annual return on or before the 28 day of the February 2022। जो अर्लियर सीए से सर्टिफाई होता था, तो अब सेल्फ सर्टिफिकेशन के बेसिस पर रिकंसिलेशन स्टेटमेंट जो फाइल होना था, जो 31 दिसंबर तक ही डेट था उसका, उसको भी एक्सटेंड करके 28 डे ऑफ the फरवरी 2022 हो गया। दोनों एक साथ ही फाइल हो जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर जो फॉर्म नंबर आपका 9 और 9C जो है, अब आपको 28 फरवरी 2022 तक आप फाइल कर सकते हैं। Thank you so much for watching this update. You may refer this notification on the CBIC uh, um, website. Thank you so much.